चावल से तो बहुत कुछ बन सकती है, लेकिन आज जो हम बना रहे हैं वो है चावल के पकोड़े। और ये एक ऐसा पकोड़ा है जो सारे पकोड़े को मात दे सकती है। इसके लिए चावल को एक घंटा भिगो के फाइन पेस्ट कर लेना है। यहाँ पे मैं थोड़ा सोया चंक्स का भी यूज़ करूँगी, तो इसे मैंने भिगो के रखा है। इसे अभी दरदरा हम पीस लेंगे। तो ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, और अगर दे सकते हैं तो टेस्ट और बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे हमने चावल के पेस्ट में कटा हुआ प्याज को ऐड किया है और जो सोया चंक्स हमने रखा था इसे भी ऐड किया है। और यहाँ पे हम लेंगे बॉयल आलू। तो मैंने एक बड़े साइज़ के आलू को बॉयल करके रखा था, तो आलू को भी हम यहाँ पे ग्रेट करके ऐड करेंगे। हम इसमें ग्रेट कर रहे हैं ताकि लम्स ना बने। तो अभी देखिए इसमें जो मसाले हैं ना वो अपने मन मुताबिक आप ऐड कर सकते हैं, आपको जिस तरह का फ्लेवर पसंद है। लेकिन मैं यहाँ पे नमक, हल्दी और लाल मिर्च पाउडर सिर्फ ऐड कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो जीरा पाउडर या तो अजवाइन या और भी किसी तरह का अगर मसाला या तो वेजीज भी ऐड कर सकते हैं, वो अपने हिसाब से आप कर सकते हैं। तो हमने इसे अभी अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो ये देखिए हम इस तरह से इसे मिक्स कर रहे हैं। तो इसका जो थिकनेस है ना इस तरह से होना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं, इस तरह से ही होना है। और अगर हो सकता है ना लास्ट में बनाने से पहले पहले एक चुटकी यहाँ पे बेकिंग सोडा दे दीजिएगा, पूरा फुली फुली बनेगी। तो अभी देखिए हम यहाँ पे तेल को गरम कर लेंगे और यहाँ पे एक एक करके छोड़ते जाएंगे। बहुत बड़ा बड़ा नहीं तेल में छोड़ना है क्योंकि ये फूलती है। तो फूलने के बाद ये देखिए कितना पॉपकॉर्न की तरह दिखती है और इतना क्रिस्पी होती है ना, बहुत क्रिस्पी होती है और टेस्ट तो गजब का होती है इसका। मैंने पहले ही कहा था कि और जितने भी पकौड़े हैं, प्याज के पकौड़े और अलग-अलग तरीके के पकौड़े, सब पकौड़े को ये मात देगी। ये देखिए कितना क्रिस्पी है। तो इस तरह से आप बड़े आराम से घर में ही चावल को सिर्फ भिगो के चावल के पकौड़े बना सकते हैं। बारिश के मौसम में खा के बताइएगा, बहुत टेस्ट। देखिए क्रिस्पी, देखिए किसी भी चटनी या सॉस के साथ खाइए, बहुत अच्छा लगता है। मैंने यहाँ पे मोमो वाली जो चटनी है इसे बना लिया था, थोड़ा तीखा वाला, तो मज़ा ही आ गया था।